Assalamualaikum friends, welcome to Arcel Tech Visual Studio के इस टुटोरियल में आज हम देखेंगे कि किस तर हम Screen Capture Application create करते हैं Windows Form Applications में So, अगर आपने अपने laptop ये PC's के screen के screenshots लेने हैं तो ये application आपके लिए बहुत helpful रहेगी So, चलें स्टार्ट करते हैं आज का हमारे टुटोरियल सबसे पहले हम एक new project create कर लेते हैं यहां से मैं name इसका change कर लेता हूँ Screen Capture Application So friends, जो हमारा project तो create हो चुक है अब हमने क्या करना है सबसे पहले हम थोड़ी forms की setting जो को देख लेते हैं ठीक है और उसकी बाद हम next step देखेंगे हमारे क्या हैं ठीक है सबसे पहले इसका थोड़ा size मैंने increase कर लिया और यहां से हम क्या करेंगे इस text को और इस icon को जो हो अपनी मर्जी के according जो चेंज कर लेंगे यहां से मैं कहते हूं screen capture application so यह मैंने इसका title रख लिया ठीक है यहां पर अब हम इसका icon जो चेंज कर लेते हैं यहां से मैं कहता हूं जी मैं icon use जी नहीं करना जाता so मैंने उसकी जो property थी उसको मैंने क्या कर दिया false ठीक है so अब हमने क्या करना है अब हम यहां पर एक यूज करेंगे picture box और दो हम use करेंगे buttons ठीक है यहां सबसे पहले मैं दो buttons जो ले लेता हूं यहां से एक button लिया हम इसका size थोड़ा increase करेंगे इस तरह और इसी को copy किया and paste यहां से हम इसको दोनों को adjust कर लेंगे ठीक है और यहां से हम एक लेते हैं picture box इसका size आपने increase कर लेना है ठीक है और यहां से आप इसकी कुछ anchor property को भी हमने adjust करना है ठीक है यहां से आपने से क्या कर देना है right and bottom को भी आपने select कर लेना है ठीक है तो अगर हम form की adjustment करेंगे तो उसके according यह picture box जो है adjust होता रहेगा ठीक है तो उसके बाद आपने क्या करना है कि यहां से मैं border style इसका क्या कर देता हूँ fix single तो इसके जो border है वो मुझे यहां पर show हो जाएंगे ठीक है तो अब इन buttons पर आते हैं और सबसे पहले इस button का क्या करता हूँ मैं text remove करता हूँ ठीक है और मैं यहां से क्या करता हूँ कि background इसका जो है वो एक image रख लेता हूँ ठीक है यहां से background image जो हो select कर लेता हूँ import और यहां मैंने कुछ image जो हो select की ही है ठीक है अब कोई भी image जो हो आप use कर सकते हैं यहां इस block save का जो icon है वो मैं use करना चाहता हूँ ठीक है यहां से मैंने वो select किया और यहां से अपने क्या करना है की यह जो flat style है इसको आपने change कर देना है यहां से आप flat select कर लेंगे और यहां पर background image layout आपने इसको change करके और यहां zoom select कर लेना है ठीक है तो जो ही आप यह दो प्रोपलिटी सेट करेंगे तो आप देख सकते हैं जो आइकन होगा वो यहां पर शो हो जाएगा ठीक है तो अब इसी तरह नेक्स बटन को भी हम देखेंगे इसका टेक्स रिमूव करेंगे सबसे पहले और यहां से क्या करेंगे हम इसकी बैगरोड इमिज जो है वो स्लेक्ट कर लेंगे यहां से ठीक है और इसी तरह हम यहां से भी इसको जूम स्लेक्ट करेंगे और यहां फ्लैट जो स्टाइल होगा इसका हम वो यहां से चेंज कर लेंगे ठीक है, तो उसके बाद हमने क्या करना है, उसके बाद हम एक, जो है, वो save file dialogue, जो है, वो use करेंगे, तो आपने वो select करना है, और अपने Windows Form application में इसको add कर लेना है, यहां से मैं इसका जो है, वो name change कर लेता हूँ, savefd, ठीक है, save file dialogue, आप कोई भी name इसका use कर लेता है, क्योंकि यह unique होता है, और आपने इससे ही अपने किसी भी class के अंदर इसको access कर सकते हैं, ठीक है, तो हमारे जो design था, layout था, वो तो complete हो चुका है, अब हम चलते हैं, अपने code की तरफ, सबसे पहले आपने क्या करना है, इसके उपर आपने event create करना है, ठीक है, आप double tap भी कर सकते हैं इस button की उपर, और यहां से भी आप event generate कर सकते हैं, ठीक है, so, हमारा method यहां पर create हो चुक है, अब हमने इसके अंदर क्या करना है, हम अपनी image को, जो है, वो screenshot को capture करेंगे, ठीक है, so, उसके लिए आपने क्या करना है, यहां से सबसे पहले इस form को hide करना है, ठीक है, this.hide, So, यहां पर आपने क्या करना है, कि यहां आपने एक image का, जो हमारी class है, उसका एक object create करना है, मैं क्या देता हूँ my image, और यहां पर आपने simply क्या करना है, कि image my image equal to clipboard.getimage.getimage, यह आपने method जो है, वो use करना है, ठीक है, so, इससे क्या होगा, कि हमारे जो image जब capture करेगा, तो वो इस clipboard के अंदर उस image को जो है, वो add कर देगा screenshot को, ठीक है, so, उसके बाद हम क्या करेंगे, यहां पर picture box की उपर हम अपनी image को, जो वो set कर देंगे, ठीक है, image is equal to my image, okay, so, उसके बाद आपने क्या करना है, यहां से अपने form को show कर देना है, so, अगर हम अपने application को run करें, और check करें, तो यहां से हम अपने screen जो हो successfully ले लेंगे, ठीक है, यहां से अगर मैं इस button पर click करता हूँ, और यहां आप देख सकते हैं, कि इसने image capture की, और हमारे picture box में add कर दी, लेकिन, अब हमने यहां पर कुछ settings करनी है, ठीक है, तो आप देख सकते हैं, मेरे whole screen की, इसने image को capture किया, screen capture की, लेकिन यहां पर हमारे पस size fit नहीं आ रहा, तो हम इसको change कर लेते हैं, तो आप अपने layout में आएंगे, और यहां से picture box जो होगा, इसका size mode, आपने क्या select करेंगे जूम, अगर again हम अपनी application को run करें, तो यहां आप देख सकते हैं, अगर मैंने capture की screen, तो आपके सामने यहां पर फिट आ रही है, form की उपर, picture box के अंदर, ठीक है, तो अब हम इन buttons का border रिमूव कर देते हैं, क्यूंकि हमें यह better look provide नहीं कर रहा, तो इसके लिए आपने again अपने form की तरफ जाना है, ठीक है, यहां से अब हम इन दोनों icons को select करेंगे, और यहां आप देख सकते हैं, अगर आप properties में जाएं, तो यहां पर हमारे पस flat appearance, यहां पर एक property है, उसके अंदर आपने आना है, और यहां से border size को आपने क्या कर देना है, 0, और यहां से हम थोड़ा इनका size जो adjust कर लेते हैं, ठीक है, यहां से, ठीक है, अब हम अपने application को again run करते हैं, तो आप यहां देख सकते हैं, हमारे जो icons है, वो एक better look जो प्रोवाइड कर रहे हैं, क्योंकि हमने border जो है उनका remove कर दिया है, और अब चलते हैं, हम अपने save के लिए कुछ work कर लेते हैं, ठीक है, अगेन अपने double tab इसके उपर करना है, तो यहां पर method जो है वो create हो जाएगा, अब यहां पर आपने क्या करना है, जो आपने save file dialogue जो है उसका name यूज की है, उससे इसको access करना है, और सबसे पहले हमने यहां पर initial directory बतानी होती है, यूँकि जब भी file dialogue open होता है तो आपके सामने एक directory आती है by default, वो यहां हम set करते हैं, तो वो आप कोई भी set कर सकते हैं, मैं यहां set कर लेता हूं c, और यहां हमने miss कर दिया equal, तो उसके बाद आपने यहां पर dialogue box का title set करना है, यहां से हम title set कर लेते हैं, let's say मैं कहता हूं save screen shot, ठीक है, उसके बाद आपने यहां पर by default जो file name है, वो आपने set करना है, मैं इस case में जो आप वो null रखूंगा, क्यूंकि जब भी file dialogue open हो, तो मैं चाहता हूं कि जो user है, वो यहां पर जो वो इसका file name जो वो set करे, so यहां पर हमने एक mistake की है, कि हम brackets जो वो use कर रहे हैं, ठीक है, यहां पर हम brackets जो वो use नहीं करेंगे, और simply यहां equal assign हम जो वो use कर लेंगे, ठीक है, so next step हमारा क्या है, कि हमने यहां पर जो वो एक filter use करना है, ठीक है, मैं आपको इसका use जो वो बता देता हूं, यह हमारे लिए किस तरह useful है, वो मैं आपको जो वो इस तरह बता देता हूं, ठीक है, जब आपका file dialogue open होगा, तो आपकी image की पिक्चर की कुछ extensions होंगी, वो JPG भी हो सकती है, PNG भी हो सकती है, GIF भी हो सकती है, तो यह filter आपके वही हैं, ठीक है, और हम चाहते हैं, कि हम जो image, जो वो screenshot हो हमारा, वो हम save करें अपना, वो किस form में होना चाहिए, वो हम यहां पर लिख देंगे, वो हम चाहते हैं, कि हमारी जो image हो, वो हम .jpg extension में उसको save करें, तो उसके लिए हम यह extension यूज कर लेंगे, ठीक है, उसके बाद हमने क्या करना है, हम एक condition लगाएंगे, if, save dialogue box.show dialogue, ठीक है, not equal to, अब यहां पर क्या होगा, dialogue result.cancel अगर हमारा dialogue, show करते हैं dialogue box, और उसका result नहीं आता, cancel की equal, तो वो हमारे सामने जो वो एक dialogue तो open करेगा, उसके सामने हमारे पर जो वो save file name होगा, ठीक है, मैं आपको run करके चेक कर आता हूँ, ठीक है, यहां से अगर हम run करें और इसके उपर क्लिक करें save button पर, तो आप देख सकते हैं हमारा जो file dialogue है, वो हमारे सामने show हो चुक है, यहां पर file name जो हमने set किया था null, अब देख सकते हैं, तो वो यहां पर जो वो कोई भी नहीं है file name, और यहां पर हमने .image.save और इसके अंदर हमने जो है, वो दो parameter पास करने होंगे, सबसे पहले हमने यहां पर फाइल नेम हमने करना है, save fd.file name और दूसरा जो हमने यूज करना है, वो हमने image format जो हमने method को पास करना है, तो उसे यूज करने के लिए हम यूज करेंगे system.drawing.imaging.imageformat.jpeg ठीक है, मैं यहां इसको जो format जो select कर दिया, वो मैंने jpeg मतलब कि मैं इसी format जो इस extension में इस image को save कर सकता हूँ, ठीक है अब हम अपनी application को run करते हैं और चेक करते हैं कि हमारी image capture हो रही है कि नहीं यहां से मैं एक image capture करता हूँ, आप देख सकते हैं उसने फोरण एक screenshot ले लिया अब मैं save के button पर click करता हूँ तो मेरे सामने save file log जो ओपन हो चुक है, मैं किसी directory में जाकर इसको save करता हूँ my image 1 और आप कह सकते हैं screenshot भी name रख सकते हैं कोई भी जो आप use करना चाहता है और यहां पर आप save as type यहां आप देख सकते हैं जो मैंने extension रखी थी यहां यहां पर show हो रही है सो अब यहां से हम save करते हैं और जाते हैं हम अपनी इस directory पर images save pictures सो आप देख सकते हैं my image 1 इस नाम से जो हमारा screenshot है वो हमारा save हो चुक है हम अगें यहां पर ही screenshot लेते हैं सो हम इसको save करते हैं इसी directory में pictures save images image 2 सो आपके सामने यहां पर जो screenshot जो आपका है वो save हो चुक है सो अगें इस application पर जाते हैं और मैं यहां आपको बताता हूं कि इसमें क्या error जा वो आ सकता है सो हम अगें अपनी application को run करते हैं और आप यहां देख सकते हैं कोई image नहीं select करते और यहां save के button पर click कर देते हैं और इसे save करने की कोशिश करते हैं तो यह क्या react करेगा हम देख लेते हैं save के button पर click करेंगे तो यहां आपके सामने यह एक error जो अब वो generate करेगा ठीक है object reference not set to an instance of an object अब यह क्या है हमारे image में हमारे clipboard में कोई image नहीं पड़ी थी और आप उसे save करना चाह रहे हैं तो यह possible नहीं है उसको handle करने के लिए हम यहां पर कुछ conditions apply कर देंगे ठीक है सो हम यहां पर condition लगाएंगे if image not equal to null अगर हमारी image जो है वो null नहीं होगी ठीक है वो क्या करेगा वो हमारे image को save file dialogue से save कर देगा यहां पर हमारी जो आएगी my image आएगी ठीक है और यहां पर हमने else में क्या कर देना है कोई भी हम message जो है generate करवा देंगे कि जो message box हम use करते वे हम कहेंगे कि आप सबसे पहले picture लें और फिर वो जो है save कर सकते हैं यहां से हम dialogue box use कर लेंगे please capture image first so again हम अपनी application को run करते हैं यहां से so हमारी जो application हो run हो चुकी है अब हम save के button पर click करते हैं और हम अपनी image को save करते हैं ठीक है जो हमने capture ही नहींगी मैं यहां से उसे कह देता हूँ image 3 और यहां से save करता हूँ तो मेरे पास यहां पर message box appear हो गया please capture image first ठीक है so अब मैं यहां से जो वो screenshot लोंगा और यहां आप देख सकते हैं मेरे पास image वो screenshot मेरा यहां पर picture box में जो वो set हो चुक है अब यहां से मैं इस picture को image को जो ही मैं save कर सकता हूँ किसी भी location पर ठीक है और यहां से मैं say screen shot ठीक है so मैं इसको जो वो save कर देता हो और यहां पर आप देख सकते हैं यहांपर जो image insert maintained वह यहां पर जो वह सेव हो चुकी है ठीक है तो इस तरह आप इस application को use कर सकते हैं तो यह था आज का हमारे tutorial जिसमें हमने देखा है कि किस तरह हम screen capture application को create करते हैं तो अगर आपको कोई problem यह की query हुई तो comments दो मुझे से लाजम भी उच लीजीगा अगले वीडियो तक सब्सक्राइब की तरफ से अलाँ हाफिज